फ्रेंड्स शॉर्टेंड जो है वो completely sound based होती है अब मैं आपको थोड़ा सा mistakes वगेरा के बारे में बता देती हूँ गाइज अगर हर वर्ड का एक single mistake count होता है चाहे outline छोटी हो चाहे बड़ी हो single word count होगा आपकी mistake में अगर आप एक single दा छोड़ेंगे तो उसका भी एक marks का mistake count होगा और अगर कोई बड़ी outline आप छोड़ते हैं जैसे repercussion हो गया तो उसका भी आपको एक marks ही कटेगा तो आप अपने dictation लेते समय यह ध्यान रखें कि कोई hard word आता है तो उसके चलते आप अपने short forms या जो short words है आप उसे न छोड़ दें ताकि आपके जो mistake है वो बढ़ना जाए उसकी वज़े से तो try करिए कि आप छोटे words भी लिख पाएं और बड़े भी लिख पाएं लेकिन बड़े के लिए ज्यादा time waste ना करें जिससे आपके कहीं छोटे words जो हैं वो छूट जाएं क्योंकि हर word का एक single marks count होता है friends अगर आप कोई भी word है dictation लेते समय अगर आप छोट देते हैं तो वो omission में count होगा और अगर आप किसी word की जगा कोई और word add कर देते हैं वो भी एक mistake count होगी या फिर अगर आप कोई word है जो आपका छूट गया है और उसकी जगा आप कोई substitute add कर देते हैं वो भी एक single word mistake count होगी तो आप अपने आप से कोई substitution नहीं लगा सकते हैं किसी word की जगा या किसी word के लिए आपको नहीं आप तो कोई addition नहीं कर सकते हैं उसमें कोई अलग से add नहीं कर सकते हैं अपने dictation में word जो आपके speaker ने dictation दी है आपको सिर्फ वही words को आपको लिखना है और उसी word को आपको transcribe करना हैं अपने आप से substitution नहीं करना हैं लगाना हैं कोई omission नहीं करना हैं क्योंकि यह तीनों ही चीज़े single word में mistake count होगी friends अगर आप dictation लेते समय कोई भी word को misspelled कर देते हैं तो वो उसके half marks कटेंगे अगर आपने spelling लिखने में कोई गरबड कर दी है जो spelling का मालीजे compliment है तो जिस तरीके से मैंने example दे रखा है compliment का तो compliment अगर praise वाला है तो उसमें c o m p l i m e n t लगेगा ना कि c o m p l e m e n t तो यह अगर आपके words spelling mistake होते हैं तो उसका आपको half marks कटेगा लेकिन हाँ अगर आपके name में mistake हो रही है क्योंकि जो name है वो हर इंसान अपना नाम अलग-अलग तरीके से लिख सकता है तो उसमें अगर आप mistake करते हैं तो उसका उसकी mistake आपकी ignore की जा सकती है क्योंकि वो नाम की mistake count नहीं होगी जैसे मैंने इसमें बता रखाया राजिंदर और राजिंदर अलग-अलग लिखते हैं लोग तो नाम की जो mistake है वो count नहीं होगी वो ignore हो जाएगी लेकिन अगर आपकी किसी भी तरीके की adjective में या दूसी तरीके की verb में किसी भी तरीके की miss spelling होती है वो आपकी half marks mistake count होगी आगे बात करते हैं जैसे कहीं पे भी अगर singular verb यूज होनी है या singular word यूज होना है उसकी जगह आपने plural कर दिया है या vice versa plural करना था लेकिन आपने singular कर दिया है जैसे मैंने इसमें example दे रखा है कि I prefer to wear jeans तो it is a wrong sentence क्योंकि I के साथ prefers नहीं होता है word की first form लगती है हमेशा वो follow कीजिए तो I prefer to wear jeans तो ये हमारी जो है इसमें हमारी verb की first form आनी थी लेकिन अगर हमने इस लगा दिया तो ये हमारी mistake count हो की तो इसमें भी half mistake हमारा count किया जाएगा तो आप ये ध्यान में रखेगा कि जहां पर singular use होना है उसकी वहाँ पर आप pruder ना use कर दे और and vice versa friends आप कोशिश कीजिए कि आप जादर से जादर dictations ले पाएं इससे आपकी speed बढ़ेगी आपको पता लगेगा आपकी कहां पर mistake हो रही है और कितनी accurately आप अपनी shorten ले पारे हैं dictations ले पारे हैं तो take dictations from your friends and family or from wherever you want to take your dictation and then try to transcribe it on computer और कोशिश कीजिए कि आप उसे computer पे ही transcribe कीजिएगा क्योंकि exam में यही pattern follow किया जाता है आप copy में उसको करेंगे तो आपको time पताने लगेगा कि कितनी देर में आपका transcription पूरा हो रहा है exactly आपने क्या-क्या mistake की हैं इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि computer पे ही उसे transcribe करें उसके बाद आप अपनी mistakes को find करें कि इसमें क्या-क्या मेरे से गलतियां हुई हैं आप अपनी चॉइस से dictation ले सकते हैं 80 word per minute 90 100 120 whatever you want to take you can take the dictation and friends इसमें practice की बहुत जादा जरुवत है so practice a lot अगर आपको मेरी video अच्छी लगती है तो please उसको like करें comment करें and don't forget to subscribe to my channel and press the bell icon to watch more such interesting videos friends thank you bye bye